आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मेरा शाहिद। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज दक्षिण अफ्रीका यात्रा पर होंगे रवाना। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का आज होगा शुभारंभ, जिला मुख्यालयों पर होगा कार्यक्रम का सीधा प्रसारण। मुख्यमंत्री ने दतिया में नए एयरपोर्ट का किया शिलान्यास और प्रदेश में मतदाता सूची पुनरीक्षण और मतदाता जागरूकता के कार्यक्रम जारी। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI दक्षिण अफ्रीका और ग्रीस की यात्रा पर आज रवाना होंगे। यात्रा के पूर्व प्रधानमंत्री ने अपने संदेश में कहा कि वह दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सी रामाफोसा के आमंत्रण पर 22 से 24 अगस्त तक दक्षिण अफ्रीका की यात्रा पर रहेंगे। वह जोहान्सबर्ग में पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे, जिसकी अध्यक्षता दक्षिण अफ्रीका कर रहा है। उन्होंने कहा कि ब्रिक्स सम्मेलन कई क्षेत्रों में आपसी सहयोग के लिए चर्चा का मंच है। प्रधानमंत्री बुधवार को ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री ब्रिक्स अफ्रीका संपर्क और ब्रिक्स प्लस डायलॉग में भी भाग लेंगे। प्रधानमंत्री ग्रीस के प्रधानमंत्री के निमंत्रण पर 25 अगस्त को ग्रीस के लिए रवाना होंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ करेंगे। मुख्यमंत्री श्री चौहान भोपाल के शासकीय महात्मा गांधी उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भेल में शाम चार बजे योजना में चयनित युवाओं को अनुबंध का वितरण करेंगे। प्रदेश में युवाओं को कौशल विकास के साथ ही लर्न एंड अर्न की तर्ज पर ऑन जॉब ट्रेनिंग की सुविधा के लिए यह योजना शुरू की गई है। पेश है एक रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज इस योजना का शुभारंभ करेंगे और योजना में चयनित युवाओं को अनुबंध पत्रों का वितरण भी करेंगे। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के प्रथम चरण में एक लाख युवाओं को शामिल करने का लक्ष्य है। हालांकि अब तक आठ लाख उनहत्तर हजार से ज्यादा युवा अपना पंजीयन करा चुके हैं। वहीं कुल सोलह हजार चार सौ पचास प्रतिष्ठानों ने भी अपना पंजीयन कराया है। इन संस्थानों ने पंजीकृत युवाओं के लिए करीब उनहत्तर हजार पद प्रकाशित किए हैं। इनमें से चौदह हजार से ज्यादा पदों पर अनुबंध भी हो चुके हैं। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना आठ अठारह से उनतीस साल के मध्य प्रदेश के मूल निवासी युवाओं के लिए शुरू की गई है। योजना में चयनित युवाओं को उद्योगों के अनुरूप प्रशिक्षण और आठ हजार से दस हजार रुपए तक का स्टाइपेंड दिया जाएगा। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज इस योजना का शुभारंभ करेंगे और योजना में चयनित युवाओं को अनुबंध पत्रों का वितरण करेंगे। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के प्रथम चरण में एक लाख युवाओं को शामिल करने का लक्ष्य है। हालांकि अब तक आठ लाख उनहत्तर हजार से ज्यादा युवा अपना पंजीयन करा चुके हैं। वहीं कुल सोलह हजार चार सौ पचास प्रतिष्ठानों में भी अपना पंजीयन कराया है। इन संस्थानों ने पंजीकृत युवाओं के लिए करीब उनहत्तर हजार पद प्रकाशित किए हैं। चौदह हजार से ज्यादा पदों पर तो अनुबंध भी हो चुके हैं। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना 18 से 29 साल के मध्यप्रदेश के मूल निवासी युवाओं के लिए शुरू की गई है। योजना में चयनित युवाओं को उद्योगों के अनुरूप प्रशिक्षण और आठ से दस हजार रूपये स्टाइपेंड दिया जाएगा। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के कार्यक्रम का प्रदेश में जिला मुख्यालयों पर सीधा प्रसारण किया जाएगा। नीमच में जिला स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन आयुष भवन कलेक्टोरेट परिसर में होगा। कार्यक्रम के सफल आयोजन के हेतु विभिन्न अधिकारियों को दायित्व सौंपे गए हैं। इंदौर जिले में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के तहत युवाओं को रोजगारोन्मुखी प्रशिक्षण देने के लिए निजी क्षेत्र की एक हजार आठ सौ तैंतीस कंपनियों ने पंजीयन करवाया है। यह कंपनियां चौदह हजार छह सौ पैंतालीस युवाओं को विभिन्न पदों पर प्रशिक्षण देंगी। प्रशिक्षण और रोजगार के लिए जिले भर से पंद्रह हजार आठ सौ नौ युवाओं ने अपना पंजीयन करवाया है। अब तक दो हजार दो सौ पैंतालीस युवाओं के साथ शिक्षण, प्रशिक्षण और मानदेय के लिए अनुबंध किया गया है। वहीं बैतूल में स्थानीय जेएच कॉलेज परिसर के ऑडिटोरियम में जिला स्तरीय कार्यक्रम होगा। नईदिल्ली के नेहरू तारामंडल में चंद्रयान तीन की सॉफ्ट लैंडिंग को लेकर बुधवार को विशेष शो का आयोजन किया जाएगा। इसमें अंतरिक्ष में चंद्रयान तीन की लैंडिंग का लाइव प्रसारण लोगों को दिखाया जाएगा। नेहरू तारामंडल की कार्यक्रम निदेशक प्रेरणा चंद्रा ने बताया कि इस शो में आम लोग निशुल्क हिस्सा ले सकते हैं। हालांकि इसके लिए लोगों को नेहरू तारामंडल की वेबसाइट पर जाकर अपना पंजीकरण कराना होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल दतिया में उनतीस करोड़ तीस लाख की लागत से नवीन एयरपोर्ट का शिलान्यास किया। इसके साथ ही दतिया के बसई में महाविद्यालय खोलने, नगर पंचायत बनाने के साथ साथ ग्राम खिरिया फैजुल्ला का नाम खिरिया सरकार करने के लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजने की भी घोषणा की। इस कार्यक्रम में केंद्रीय नागरिक विमानन एवं उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी उपस्थित रहे। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में सबसे अधिक विकास दतिया में हुआ। उन्होंने कहा कि बहनों के खातों में प्रतिमाह एक हजार रूपये की राशि पहुंच रही है, जो धीरे धीरे बढ़ाकर प्रतिमाह तीन हजार की जाएगी। यह राशि नहीं है बल्कि बहनों के मान सम्मान देने के साथ उनका हक दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश के मेडिकल कॉलेज एवं इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की फीस अब सरकार भरेगी। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि दतिया में नवीन एयरपोर्ट के बन जाने पर उन्नीस सीटर विमान उतरने की सुविधा प्राप्त होगी। एयरपोर्ट से खजुराहो एवं भोपाल के लिए हवाई सेवाएं भी शुरू की जाएंगी। ग्वालियर का नवीन एयरपोर्ट भी पंद्रह माह में तैयार होगा। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR NEWS ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में 2 अगस्त से प्रारंभ हुए मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम में मतदाता सूची में नए नाम जोड़ने, दोहरी प्रविष्टि वाले मतदाताओं, मृत अथवा स्थानांतरित मतदाताओं के नाम विलोपित कराने तथा पूर्व से दर्ज प्रविष्टियों में संशोधन कराने के लिए 31 अगस्त तक निर्धारित प्रारूप में आवेदन प्राप्त किए जा रहे हैं। डिंडौरी जिले के सभी मतदान केन्द्रों पर प्रारूप मतदाता सूची का प्रकाशन किया गया है। आम नागरिक या मतदाता अपने मतदान केन्द्र पर प्रारूप मतदाता सूची का अवलोकन कर सकेंगे तथा मतदान केन्द्र पर ही मतदाता सूची में संशोधन के लिए फॉर्म सिक्स, फॉर्म सेवन या फॉर्म आठ में दावा आपत्ति दे सकेंगे। इसके साथ ही ऐसे युवा जो 1 अक्टूबर 2023 की तारीख पर 18 वर्ष की आयु पूरी कर रहे हैं, वे भी मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वाने फॉर्म सिक्स में अग्रिम आवेदन दे सकेंगे। जिला निर्वाचन कार्यालय के अनुसार मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत 31 अगस्त तक प्रत्येक कार्य दिवस पर बीएलओ अपने अपने मतदान केन्द्रों पर उपस्थित रहकर मतदाताओं से नाम जोड़ने, हटाने और संशोधन के लिए आवेदन लेंगे। इसके साथ ही सेक्टर अधिकारियों को उनके क्षेत्र से संबंधित मतदान केन्द्रों पर मतदाता सूची का वाचन कराने तथा एक घर में छह से अधिक मतदाता होने पर उनका भौतिक सत्यापन करने के निर्देश दिए गए हैं। प्रदेश में मतदाता जागरूकता के लिए स्वीप की गतिविधियां भी तेज हो गई हैं। सतना जिले में विधानसभा स्तर पर ईवीएम प्रदर्शन केन्द्रों तथा प्रचार रथ के माध्यम से मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। सोमवार को जिले की विधानसभा क्षेत्र के ईवीएम प्रदर्शन केन्द्रों में सात सौ इकतालीस लोगों ने मॉकपोल किया गया। इसमें सतना के संयुक्त कलेक्ट्रेट भवन में पिछहत्तर लोगों ने मॉकपोल किया। इसी प्रकार प्रचार रथ के माध्यम से अब तक विधानसभा क्षेत्र चित्रकूट के 148, रैगांव के 133, सतना के 209, नागौद के 132, मैहर के 227, अमरपाटन के एक सौ निन्यानवे तथा रामपुर बघेलान विधानसभा क्षेत्र के एक सौ इकसठ मतदान केन्द्रों में प्रदर्शन कर मतदाताओं को आगामी विधानसभा निर्वाचन 2023 के लिए जागरूकता का संदेश दिया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सामाजिक समरसता और एकजुटता का अलख जगाने के लिए निकल रही स्नेह यात्रा पांचवें दिन इंदौर के देपालपुर विकासखंड के ग्राम आगरा पहुंची। इस दौरान हरिद्वार के अखंड आश्रम के प्रमुख परमानंद गिरी महाराज ने ओंकारेश्वर में बनने वाले एकात्म धाम की जानकारी दी। मंदसौर में कल स्नेह यात्रा ने जमुनिया मीणा, लामगरा, निपानिया, झाखेड़ा, तुमड़ावदा, अफजलपुर में जनसंवाद और रठाना बेखेड़ा, नावनखेड़ी का भ्रमण किया।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजनांतर्गत बैंक खाता DBT in belt Aadhaar linking land seeding एवं ई केवाईसी से शेष कार्य को अभियान के तौर पर पूर्ण किये जाने हेतु आगरमालवा जिले में आज से तीन दिनों तक शिविर आयोजित किये जाएंगे। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।